मूवी की स्टार्टिंग में हमें Tim नाम का आदमी दिखाई देता है, जो उसकी बेटी को अपने बचपन की स्टोरी सुनाता है। जब Tim सात साल का था, वो अपने इमेजिनरी वर्ल्ड में अपने पेरेंट्स टेड और जेनिस के साथ बहुत खुश था। उसके पेरेंट्स एक पपी कॉर्पोरेशन कंपनी में काम करते थे। उसकी लाइफ बिल्कुल परफेक्ट जा रही थी। उसके पेरेंट्स उसे बहुत प्यार करते थे और वह तीनों एक हैप्पी फैमिली की तरह बहुत अच्छी लाइफ गुजार रहे थे। फिर एक दिन कुछ ऐसा होता है कि Tim की लाइफ बिल्कुल बदल जाती है। Tim के पेरेंट्स उसे सोने से पहले पूछते हैं कि क्या उसे baby brother की जरूरत है, जिस पर Tim कहता है कि उसे किसी और की जरूरत नहीं है, उसकी फैमिली कंप्लीट है। रात में ड्रीम में Tim इमेजिन करता है कि बेबी इस वर्ल्ड में कैसे आते होंगे और सारी रात यही देखता रहता है। सुबह उठने पर वह विंडो से देखता है कि एक क्यूट सा छोटा सा बेबी सूट पहने खुद चलकर उसके घर की तरफ आ रहा है। जब Tim नीचे जाकर देखता है तो उसके पेरेंट्स उसे बेबी दिखा के कहते हैं कि ये उसका ब्रदर है। Tim यह सुनकर शौक में चला जाता है। इसके बाद तो सब कुछ अजीब होता है, क्योंकि Tim की तो पूरी जिंदगी बदल जाती है। उसको मिलने वाला सारा प्यार उस बेबी को मिलना शुरू हो जाता है। दिन रात बस उसके पेरेंट्स बेबी का ख्याल रखना शुरू हो जाते हैं और Tim को तो कोई पूछता ही नहीं। इस सबसे तंग आकर Tim एक दिन अपने पेरेंट्स से बात करने का डिसाइड करता है, क्योंकि उसके अलावा तो कोई भी बेबी की वियर्ड हरकतें देख ही नहीं पा रहा होता। Tim के पेरेंट्स यह कह के उसे चुप करवा देते हैं कि हर बच्चा अलग होता है। रात जब Tim अपने पेरेंट्स को स्टोरी सुनाने के लिए बुलाने जाता है तो उसे फोन की आवाज आती है, जो कि बेबी के रूम से आ रही होती है। वहां जाकर Tim को पता चलता है कि बेबी बड़े लोगों की तरह बोल सकता है। बेबी उसे कहता है कि उसका नाम बॉस है। Tim उसे धमकी देता है कि वह उसका सच पेरेंट्स को बता देगा। तो यह देख बॉस उसे बहुत बुरा फील करवाता है। वह कहता है कि अब इस घर में उसकी बिल्कुल जरूरत नहीं है, क्योंकि अब उसके पेरेंट्स बॉस से प्यार करते हैं। Tim इसी दुख को दिल में लिए सो जाता है और सुबह उठकर बॉस के खिलाफ सबूत जमा करने का डिसाइड करता है, ताकि वह अपने पेरेंट्स को प्रूव कर सके कि बेबी बॉस नॉर्मल बच्चा नहीं है। Tim एक रिकॉर्डर की मदद से Boss Baby की बातें रिकॉर्ड करने जाता है। नीचे जाने पर वह और बहुत से बेबीज को देखता है जो मीटिंग के लिए वहां आए होते हैं और उन सब के पेरेंट्स पपी कंपनी में काम करते हैं। बॉस मीटिंग शुरू करता है, जिसमें वो उन बच्चों को बताता है कि बहुत टाइम से पपीज ने बच्चों की जगह लेनी शुरू कर दी है। जो प्यार बच्चों को मिलना चाहिए वह पपीज ले रहे हैं और अब पपी कंपनी के डॉग की एक न्यू प्रोडक्ट लॉस वेगास में लॉन्च करने वाले हैं, जो बेबी के लिए बहुत बड़ा खतरा है। यही वजह है कि यह सब बेबी पपी कॉर्पोरेशन के वर्कर के घर में रहते हैं, ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन निकाल सके। इससे पहले कि वह लोग मजीद कोई बात करें, उन्हें पता चल जाता है कि Tim उनकी बातें रिकॉर्ड कर रहा है, जिस पर वह सब बेबीज मिलके Tim के पीछे टेप लेने पड़ जाते हैं। Tim उन सब बेबीज को हराते हुए टेप अपने पेरेंट्स के पास ले जाने लगता है, पर अचानक बाजी उसके हाथ से निकलकर बेबीज के हाथ में चली जाती है। टिम हार नहीं मानता है और टेप वापस लिए ट्रंप से जंप करके अपने रूम में पहुंचता है। Boss Baby भी उसके पीछे जाता है। Boss Baby के लिए टिम से टेप लेना मुश्किल हो रहा होता है, जिस पर वह टिम को ब्लैकमेल करता है कि अगर टिम ने उसे टेप ना दी तो वह उसके फेवरेट टॉय लैम्ब लैम्ब को तोड़ देगा। टिम जब उससे लैम्ब लैम्ब लेने की कोशिश करता है तो लैम्ब लैम्ब की बॉडी और सर अलग अलग हो जाते हैं। टिम गुस्से में आकर बेबी को विंडो से बाहर फेंकने लगता है तो वहाँ उसके पेरेंट्स आ जाते हैं, जिसकी वजह से बेबी की जगह टेप विंडो से बाहर गिर जाती है। टिम के पेरेंट्स उसकी हरकतों से तंग आकर उसे कुछ टाइम के लिए रूम में बंद कर देते हैं। बेबी को टिम के लिए बहुत बुरा लगता है, इसीलिए वह उसके पास रूम में जाता है, जहां वो टिम को बताता है कि वह एक सीक्रेट मिशन पर आया है। बेबी टिम को अपना पेसिफायर सक करने को बोलता है, जिसके बाद वह दोनों बेबी कॉर्पोरेशन में पहुंचते हैं, जहां नॉर्मल बेबी एडल्ट की तरह बात करने वाले बेबी के साथ काम करते हैं ताकि वह पूरी दुनिया में बेबीज का प्यार और मकाम नॉर्मल रख सके। बेबी बताता है कि वह एक स्पेशल बेबी फॉर्मूला पीता है, जिसकी वजह से वह ऐसे एडल्ट की तरह बात कर सकता है और हमेशा बेबी ही रहेगा, पर हर थोड़ी देर के बाद उसे इस फॉर्मूले की जरूरत है। फिर वो टिम को एक बिग बेबी बॉस को दिखाता है। बेबी टिम को बताता है कि अगर उसने यह पपी वाला मिशन कंप्लीट कर लिया ना तो उसकी पिक्चर्स लेजेंड बेबीज के साथ वॉल पर लग जाएगी और उसे प्रमोशन भी मिल जाएगा। इसका यह मतलब है कि वह हमेशा टिम के साथ नहीं रहेगा, बल्कि मिशन के बाद वापस चला जाएगा। पर अगर उसने मिशन कंप्लीट ना किया तो उसे जॉब से निकाल दिया जाएगा और फॉर्मूला भी ले लिया जाएगा। इसका मतलब है कि वह टिम के साथ हमेशा घर पर ही रहेगा। यह जानकर टिम टेंशन में आ जाता है और मिशन कंप्लीट करने के लिए बेबी की हेल्प करने को तैयार हो जाता है ताकि उसे घर में उसका मकाम वापस मिल सके। यह दोनों रात में अपने पेरेंट्स की फाइल में से न्यू पपी कॉर्पोरेशन की इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश करते हैं, पर इन्हें कुछ नहीं मिलता। इस पर वह दोनों टिम की सजा खत्म करवाने के लिए अपने पेरेंट्स को शो करना शुरू हो जाते हैं कि वह दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। टिम बेबी का बहुत ख्याल रखता है और दोनों अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। रात में स्टोरी पढ़ते हुए दोनों सोफे पर हग करके सो जाते हैं और उनके पेरेंट्स उन्हें ऐसे देखकर बहुत खुश हो जाते हैं, जिस पर वह नेक्स्ट मॉर्निंग टिम की सजा खत्म कर देते हैं और दोनों को अपने साथ पपी कॉर्पोरेशन ले जाते हैं। टेड और जेनिस के अपने काम पर जाने के बाद टिम और बेबी उस न्यू पपी की फाइल ढूंढने के लिए मिशन पर निकल जाते हैं। तभी उन्हें एक स्पेशल रूम नजर आता है और उन्हें यकीन होता है कि फाइल वहीं मिल सकती है। बेबी पपी के कॉस्ट्यूम में रूम के अंदर एंटर करने लगता है, पर उसे सिक्योरिटी गार्ड पकड़ लेता है, जिसे बेबी पपी की तरह लीक करके वहां से बाहर निकलता है और टिम के साथ रूम में एंटर हो जाता है। वहां उन्हें एक फाइल मिल जाती है, जिसे पढ़ने पर उन्हें एहसास होता है कि वह फाइल एक ट्रैप थी। डॉग के कॉस्ट्यूम में आकर एक आदमी इन्हें केस में बंद कर देता है और पपी कॉर्पोरेशन के सीईओ फ्रांसिस ई फ्रांसिस के पास लेके जाता है, जो इन दोनों पे रिवेल करता है कि वह और कोई नहीं बल्कि सुपर क्लोजर है, जिसकी पिक्चर सुपर बेबीज में लगी थी और वह बेबी बॉस का आइडियल भी था। सुपर क्लोज उन्हें बताता है कि उसकी लाइफ परफेक्ट जा रही थी, उसके पास सब कुछ था। फिर एक दिन फॉर्मूला ने उस पर असर करना बंद कर दिया और वह बड़ा होने लग गया, जिस पर उसे कंपनी ने रिप्लेस करके न्यू बॉस रख ली और उसे जॉब से निकालकर एक फैमिली को दे दिया। तब से वह बेबी कॉर्पोरेशन को तबाह करने के मिशन पर है और अब फाइनली इस पर कामयाब हो जाएगा, क्योंकि उसने एक ऐसा पपी बना लिया है जो हमेशा पपी ही रहेगा। डीपी बॉस कहता है कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, जिस पर सुपर क्लोजर का ब्रदर यूजिन बेबी बॉस से उसका फॉर एवर बेबी रहने का पोषण ले लेता है। सुपर क्लोजर उसी को पपीज पर यूज करने वाला था और यह सब उसका बेबी को यहाँ तक लाने का प्लान था। वह मजीद उन दोनों को बताता है कि वह उसके पेरेंट्स को अपने साथ लॉस वेगास ले जाने वाला है और यहाँ उन दोनों को अपने ब्रदर यूजीन के पास छोड़कर जाएगा। यूजीन बेबी की शक्ल लेकर इनके घर आ जाता है। टीम और बेबी को उसके पास छोड़कर उनके पेरेंट्स सुपर क्लोजर के साथ लॉस वेगास के लिए निकल जाते हैं। पोषण के बगैर बेबी एकदम नॉर्मल बेबी बन जाता है और फिर एकदम ठीक हो जाता है। यह दोनों लास वेगास जाने का डिसाइड करते हैं। इसके लिए यह फेक वोमिट बनाकर यूजीन पर फेंकते हैं और उसे वॉशरूम में बंद करके एयरपोर्ट के लिए निकल जाते हैं। पर यूजीन इनका पीछा नहीं छोड़ता है। ये देख बेबी हेल्प के लिए अपनी टीम को बुला लेता है, जिनके साथ मिलकर यह यूजीन को टफ कंपटीशन देता है। वह सब यूजीन को बहुत मारते और हराने का ट्राई करते हैं, पर ऐसा नहीं कर पाते। यह देख बेबी टीम को साइकिल तेज चलाने को कहता है। टीम वापस अपने इमेजिनेशन में जाकर इस सिचुएशन को अपने हिसाब से सेट करता है और वो दोनों यूजीन से बचते हुए एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं। टीम को वहां पर अपने पेरेंट्स नजर आ जाते हैं, पर इससे पहले कि वह उन तक पहुंच पाते, बेबी नॉर्मल बेबी जैसा एक्ट करने लग जाता है। टीम उसे लोगों से बचाकर अपने पेरेंट्स के पास जाने लगता है तो सुपर क्लोजर उन्हें देख लेता है, जिस पर वह उनके पेरेंट्स को फौरन वहां से निकालकर प्लेन में ले जाता है और प्लेन वहां से निकल जाता है। बेबी और टीम प्लेन को जाते देखते रह जाते हैं। इतनी मेहनत के बाद भी वह अपना काम नहीं कर पाते। यह इन दोनों को बहुत डिस्टर्ब कर देता है और इसकी वजह से उन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है। दोनों एक दूसरे को बहुत गलत बातें बोलते हैं और फिर बेबी वहां से चला जाता है। टीम अपने पेरेंट्स के लिए परेशान वहां बैठा रोने लग जाता है। अचानक उसके पास वाले फोन पर रिंग होती है और कॉल करने वाला बेबी होता है, जो उसे कहता है कि उसके पास एक ही घर है और वह बेबी कॉर्पोरेशन है। जिस तरह टीम को उसके पेरेंट्स की फिक्र है और उसे उन्हें हर हाल में बचाना है, उसी तरह बेबी को बेबी कॉर्पोरेशन की फिक्र है। यह सब सुनकर टीम इमोशनल हो जाता है और वो दोनों वापस फ्रेंड बन जाते हैं। दोनों डिसाइड करते हैं कि कुछ भी हो जाए अब वो लड़ेंगे नहीं और टीम के पेरेंट्स को और बेबी कॉर्पोरेशन को तबाह होने से बचा लेंगे। अब वह दोनों सोच ही रहे होते हैं कि लॉस वेगास कैसे जाएं। तभी उन्हें अमेरिकन सिंगर एल्ड्रिस के गेटअप में बहुत से लोग नजर आते हैं जो लॉस वेगास जा रहे होते हैं। टीम और बेबी उनमें से एक कॉस्ट्यूम चोरी करके प्लेन में चढ़ जाते हैं। प्लेन में टीम बेबी को नॉर्मल बच्चों की तरह रहना सिखाता है और दोनों के बीच बहुत ही अच्छी बॉन्डिंग बन जाती है। लॉस वेगास पहुंचकर।
वो एक गर्ल्स के ग्रुप से लिफ्ट लेकर पपी कॉर्पोरेशन के इवेंट की जगह पर पहुंच जाते हैं। वहां बेबी नॉर्मल बेबी बन जाता है। इससे बड़ा मसला होता है कि यूजिन इन पे अटैक कर देता है। टीम बेबी को वापस एडल्ट करके यूजिन से बचाने वहां पहुंच जाता है, जहां super closer forever young puppy launch कर देता है, जिसे देखकर सब लोग पागल हो जाते हैं और अपने बच्चों को भूल जाते हैं। टीम अपने पेरेंट्स की अटेंशन ले लेता है। यह देखकर सुपर क्लोजर उसके पेरेंट्स को एक बॉक्स में लॉक करके अपने साथ बैक स्टेज ले जाता है। अब टीम बेबी को यूजिन से बचाते हुए पाइप्स की मदद से बैक स्टेज पहुंचता है, जहां वह दोनों यूजिन को नीचे फेंक देते हैं। वहां वह देखते हैं कि सुपर क्लोजर पपीज को एक रॉकेट की मदद से सारे वर्ल्ड में भेजने वाला है। वह दोनों आगे बढ़ते हैं तो सुपर क्लोजर रॉकेट का टाइमर सेट कर देता है और उनके पेरेंट्स के बॉक्स की की नीचे फेंक देता है। यही नहीं, उन दोनों को भी मारने ही वाला होता है। उसे लगता है कि अब उसे कोई नहीं हरा सकता है कि तभी बेबी टीम के साथ वापस ऊपर आकर उस पर अटैक करता है। अपने पेरेंट्स को बचाने से पहले ये देखते हैं रॉकेट लॉन्च होने वाला है, जिस पर बेबी रॉकेट पर चढ़कर सब पपीज को बाहर निकाल देता है। लेकिन इसके फौरन बाद वह फिर से नॉर्मल बेबी की तरह एक्ट करने लग जाता है। यहाँ आपके दिमाग में भी यही आएगा कि हर गलत टाइम पर वो नॉर्मल बेबी बन जाता है। टीम सॉन्ग सिंग करके बेबी को रॉकेट के लॉन्च होने से पहले उसे उतार लेता है और फिर पोषण देके नॉर्मल करता है। वहाँ वह देखते हैं कि सुपर क्लोजर वापस बेबी बन गया है, जो उन पर अटैक करने ही लगता है कि यूजिन वहाँ आकर उसे पकड़ लेता है और अपने साथ ले जाता है, यह कहते हुए कि इस बार वह उसकी अम्ब्रेगिंग अच्छे से करेंगे। इसके बाद बेबी लॉक खोलकर उनके पेरेंट्स को भी बचा लेता है। टेड और जेनिस बॉक्स से बाहर आकर दोनों को प्यार करते हैं और वह सब वापस घर आ जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि बेबी बॉस अपना मिशन कंप्लीट करके अपनी टीम और टीम को बाय बोलता वहां से चला जाता है, पर वह दोनों ज्यादा कुछ नजर नहीं आ रहे होते हैं, जैसे कि उन्हें एक दूसरे से जान छुड़वाकर आना चाहिए था। टीम घर के अंदर जाकर देखता है कि बेबी कॉर्पोरेशन की टीम आकर घर से और उसके पेरेंट्स के दिमाग से बेबी की सब चीजें और मेमोरी लेकर जा रहे हैं। बेबी को वहां पहुंच के प्रमोशन और वह सब मिल जाता है जो वह चाहता था, पर अभी भी वह दोनों ही खुश नजर नहीं आते हैं। फिर टीम बेबी को एक लेटर भेजता है जिसमें वह उसे वापस आने को कहता है। टीम कहता है कि वह बेबी से बहुत प्यार करता है और उसके साथ अपनी फैमिली शेयर करने को भी तैयार है, और अगर उसके हिस्से का सब प्यार बेबी को मिल जाए तब भी वह उसे कुछ नहीं कहेगा और हमेशा उसके साथ रहेगा। बेबी इस लेटर से बहुत खुश हो जाता है और अपनी जॉब छोड़कर एक नॉर्मल बच्चे की तरह फैमिली वाली साइड पर आ जाता है। टीम सुबह उठकर देखता है कि बेबी आ गया है। वह वापस नीचे जाता है और बेबी को देखकर बहुत खुश हो जाता है। टीम बेबी को बहुत प्यार करता है और वह सब एक हैप्पी फैमिली की तरह रहने लग जाते हैं। मूवी के लास्ट सीन में हम बिग टीम को अपनी डॉटर को हॉस्पिटल में यह स्टोरी सुनाते देखते हैं, जहां बेबी बॉस भी होता है। टिम यह सब उसे इसलिए बता रहा होता है क्योंकि अब उसकी भी एक सिस्टर आने वाली थी। टिम की डॉटर जब विंडो के पास जाकर अपनी सिस्टर को देखती है तो वह भी बेबी बॉस के सूट में होती है, जिसे देखते ही टिम की डॉटर हैरान हो जाती है और वहीं पे मूवी एंड हो जाती है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप उस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बाजू वाले बेल पर क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching, thanks for your support.